दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं paytm fixed deposit के बारे में, जिसमें आप मिनिमम सौ रुपये से अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। इसके पहले क्या था दोस्तों कि आप एक लाख रुपए तक आप अपने पेटीएम सेविंग अकाउंट में रखेंगे तभी आप वहां पर एफडी ओपन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अब ऐसा नहीं रहा है, आप सौ रुपए से भी अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा paytm fixed deposit online कैसे ओपन कर सकते हैं, इसमें कितना इंटरेस्ट मिलेगा, इसमें कौन कौन सी सर्विसेज मिलेंगी, सारा प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। पेटीएम में ऑनलाइन फिक्स्ड डिपॉजिट ओपन करने के लिए आपको अपने मोबाइल में पेटीएम का एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है, क्योंकि आप online fixed deposit Chrome browser या फिर अदर ब्राउजर से ओपन नहीं कर सकते हैं। इसे आप ओपन करेंगे, लॉगिन कर लेंगे, कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको बैंक का ऑप्शन दिखाई देगा, बैंक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पासकोड इंटर करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पर आप अपना पासकोड डालेंगे। जैसे आप पासकोड डाल देंगे तो यहाँ पर आपका पेटीएम का सेविंग अकाउंट ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर दोस्तों देख सकते हैं कि आपका डिजिटल डेबिट कार्ड दिखाई दे रहा है। नीचे आप आएंगे तो आपके सेविंग अकाउंट पर कितना बैलेंस है ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर two point seven five percent का इंटरेस्ट पर एनम मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों ऑनलाइन सेविंग अकाउंट ओपन करने से क्या फ़ायदा होगा कि आपको अप टू सेवन परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, और जबकि सेविंग अकाउंट में आपको 2.75 का इंटरेस्ट मिलता है और यहाँ पर एफडी पर आपको 7% का इंटरेस्ट मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं लिखा है ऑटोमेटिकली क्रिएट फिक्स्ड डिपॉजिट। अगर आपका अमाउंट सेविंग अकाउंट में दस हज़ार से ऊपर रहता है तो वहाँ पर आपका ऑटोमेटिकली फिक्स्ड डिपॉजिट ओपन कर दिया जाएगा, जिस पर आपको 7% का इंटरेस्ट मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ओपन फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट लिखा है, यहाँ से फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर लिखा है break your fixed deposit and transfer full और any amount to your saving account with no penalty charges. यानी यहाँ पर दोस्तों बताया जा रहा है कि पेटीएम के फिक्स्ड डिपॉजिट को आप कभी भी आप ब्रेक कर सकते हैं, जिस पर आपको पेनाल्टी चार्जेस वगैरह नहीं लगेंगे। यदि आप किसी और बैंक में एफडी ओपन करते हैं और समय से पहले उसको आप अगर बंद करते हैं यानी ब्रेक करते हैं तो वहाँ पर आपको पेनाल्टी चार्जेस देने पड़ते हैं। लेकिन पेटीएम में बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, आप अपने फिक्स्ड डिपॉजिट को बंद कर सकते हैं, यहाँ पर आपको कोई पेनाल्टी चार्जेस पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सेविंग अकाउंट में पैसा रखने से अच्छा है कि आप अपने फिक्स्ड डिपॉजिट पर पैसा रखें और यहाँ पर आपको सेवन परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। जब आपको ज़रूरत रहती है तब इस एफडी को आप ब्रेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर ओपन फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का स्क्रीन आएगा। यहाँ पर कुछ आपको ऑफर बताया जा रहा है। सबसे पहले यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपको इंटरेस्ट रेट सेवन परसेंट का मिलेगा, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट का टर्म एंड कंडीशन भी है। ऐसा नहीं है कि आज आपने सौ रुपये इन्वेस्ट किया और कल अगर उसे आप बंद कर देते हैं, उसे ब्रेक कर देते हैं तो आपको सेवन परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। इंटरेस्ट रेट का कुछ टाइम टेबल है, इंटरेस्ट रेट का यहाँ पर रेट टेबल भी दिखाया गया है, इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर व्यू इंटरेस्ट रेट टेबल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको टेबल बता दिया जाएगा। अगर आप एक साल के लिए एफडी ओपन करते हैं तब आपको सेवन परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, अगर यहाँ पर एक दिन से लेकर छः दिन के बीच में अगर आप एफडी ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, देख सकते हैं जीरो परसेंट है। अगर आप सात दिन से चौदह दिन के बीच में करेंगे तो चार परसेंट का। इसी तरह दोस्तों आप सीरीज़ देख सकते हैं कि आपको कितने दिन में कितना इंटरेस्ट मिलेगा। यहाँ पर आपको अप टू सेवन परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है नो पेनाल्टी चार्जेस, यानी अगर फिक्स डिपॉजिट आप ओपन करते हैं और उसको कभी भी आप ब्रेक करते हैं तो उस पर आपको कोई पेनाल्टी चार्जेस पे नहीं करने पड़ेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर थर्ड में बताया गया है कि आप मिनिमम सौ रुपये से इन्वेस्टमेंट अपना स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप कोई भी एफडी ओपन करना चाहते हैं तो उस पर आप सौ रुपये से अपना एफडी ओपन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपके सेविंग अकाउंट में अगर आपने दस हज़ार से ऊपर सेट किया है कि अगर दस हज़ार रुपये सेविंग अकाउंट में आपको रखना है और वहाँ पर अगर दस हज़ार रुपये से ज़्यादा रहता है तो ऑटोमेटिकली आपका फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि आप अपने इंटरेस्ट का अर्निंग एनी टाइम आप देख सकते हैं। जब भी आपको लगेगा कि आपको पर डे कितना इंटरेस्ट मिल रहा है तो वहाँ पर आप देख सकते हैं, वहाँ पर आपको पूरा लिस्ट बता दिया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों open fixed deposit account वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नोटिफिकेशन आ जाएगा इनिशिएटिंग योर रिक्वेस्ट, और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं opening your fixed deposit account, और यहाँ पर टाइमिंग बताया जा रहा है ट्वेंटी फोर आवर। यहाँ पर दोस्तों ऐसा नहीं है, आप केवल दो मिनट बाद ही इसको आप ओपन कर सकते हैं, आप में फीचर ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों इसको क्लोज कर लेना है और आपको सिंपली बैक आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं सेटिंग अप योर अकाउंट, यानी आपके अकाउंट पर सेटिंग कंपनी के द्वारा की जा रही है, आपको इंतजार करना है। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने दो मिनट बाद इसको ओपन करके चेक किया तो यहाँ पर देख सकते हैं फिक्स डिपॉजिट अकाउंट ओपन करने के लिए हमारे में ऑप्शन अवेलेबल हो गया है। तो यहाँ पर जो आपके सामने एरो दिखाई देगा इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्रिएट फिक्स डिपॉजिट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्रिएट फिक्स डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको अमाउंट डालने के लिए बोला जाएगा और यहाँ पर दोस्तों जैसे हम एक हज़ार रुपये अमाउंट डाल देते हैं तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि अगर बारह मंथ के लिए आप करते हैं तो बहत्तर रुपये आपको इंटरेस्ट मिलेगा और सेवन परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट मिलेगा। इंटरेस्ट टेबल आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपको कितना कितने दिन में मिलेगा। जैसे अगर इसे हम सात दिन के लिए ओपन करते हैं तो एक रुपये मिलेगा, पंद्रह दिन के लिए ओपन करते हैं तो दो रुपये मिलेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं जितने दिन के लिए आप ओपन करेंगे उतना इंटरेस्ट रेट आपको मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट फिक्स डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अमाउंट डालेंगे, क्रिएट फिक्स डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको पासकोड डालना है, जो आपने पासकोड बनाया था बैंक का, पेमेंट बैंक का, उस पासकोड को आपको यहाँ पर डालना है। जैसे आप पासकोड डालेंगे तो ये आपका प्रोसेसिंग होने लगेगा फिक्स डिपॉजिट ओपन होने के लिए। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं फिक्स डिपॉजिट क्रिएटेड सक्सेसफुली, यहाँ पर हमारे सेविंग अकाउंट से पैसा डिडक्ट हो गया होगा और हमारा एक फिक्स डिपॉजिट ओपन हो गया होगा। तो चलिए इसे हम बैक आके देख लेते हैं कि हमारा फिक्स डिपॉजिट ओपन हुआ है।
तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हमारा फिक्स्ड डिपॉजिट ओपन हो गया है। हमारे यहाँ पर इक्कीस सौ रुपये थे और यहाँ पर ग्यारह सौ रुपये हो गए हैं और यहाँ पर एक हज़ार रुपये फिक्स्ड डिपॉजिट में आ गया है।
उसके बाद आपको यहाँ पर फिक्स डिपॉजिट के सामने वाले एरो पर क्लिक करना है तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपके फिक्स डिपॉजिट की पूरी जानकारी बताई गई है।
सबसे ऊपर यहाँ पर आपको आपका अमाउंट दिखा देगा, कितना आपका अमाउंट है फिक्स्ड डिपॉजिट में। आपको इंटरेस्ट अर्न बता देगा कि अभी तक में आपने कितना इंटरेस्ट अर्न किया है। अभी हमारे में जीरो शो हो रहा है क्योंकि मैंने अभी एफडी ओपन किया है। इसको एक या दो दिन बाद ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपका जितना भी इंटरेस्ट बन जाएगा यहाँ पर शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन अवेलेबल कराए जा रहे हैं। अगर आप नई एफडी ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्रिएट फिक्स्ड डिपॉजिट पर क्लिक करेंगे और एक नई एफडी आप ओपन कर सकते हैं। अगर आप अपने एफडी को बंद करना चाहते हैं, ब्रेक करना चाहते हैं, तो आप ब्रेक योर फिक्स्ड डिपॉजिट पर क्लिक करेंगे। इस पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि आप अपने फिक्स्ड डिपॉजिट को ब्रेक कैसे कर सकते हैं और आप अपने फिक्स्ड डिपॉजिट के अमाउंट को अपने बैंक अकाउंट में कैसे ले सकते हैं। उसके बाद आप अपने एफडी की पासबुक भी देख सकते हैं। यहाँ से आप टैक्स मैनेजमेंट देख सकते हैं। टैक्स मैनेजमेंट पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक फिफ्टीन जी का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर यहाँ पर आपको पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा का इंटरेस्ट मिलेगा तो आपको दोस्तों टीडीएस कटने लगेगा। लेकिन आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है सबमिट फॉर्म फिफ्टीन जी। अगर फिफ्टीन जी फॉर्म आप सबमिट कर देंगे तो आपका टीडीएस नहीं कटेगा। तो यहाँ पर आपको टीडीएस बचाने के लिए कैसे इस फॉर्म को सबमिट करना है, मैं इस पर भी एक आपको अलग से वीडियो बना दूंगा। आप उस तो इस तरीके से दोस्तों आप paytm payment bank में अपना एक फिक्स्ड डिपॉजिट ओपन कर सकते हैं और अच्छा खासा आप इंटरेस्ट पा सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और आप मुझे Instagram पर फॉलो करके वहां भी मैसेज कर सकते हैं नीलेश जीरो नाइन फोर, या फिर पर्टिकुलर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से भी आप फॉलो कर सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।